हेलो फ्रेंट्स, SD Empire Learning हम में आप सब का स्वागत है, जैसा कि आप जानते हैं हमारी Current Affairs चली हुई है जनवरी 2019 से, आप हमारी YouTube चैनल SD Empire Learning अप पर जाकर देख सकते हैं, महाँ पर आपको Serial Wise मिलेगा, जनवरी और फरवरी में पूर अपलोड कर चुका हूँ, एक से 15 मार्च 2019 का सबी मैं अपलोड कर चुका हूँ, यह जो Current Affairs मैं आज आपको देने जा रहा हूँ, यह आपके सभी बंडे एक्जाम के लिए समान रूप से उपयोगी साबित होंगे, और यह 16 मार्च से लेकर 31 मार्च के हैं, इसी तरह मैं आपको अप्रेल मई, जून, जॉलाई, आगे तक भी पूरे Current Affairs प्रोवाइड करूँगा, तो चलिए पहले Question के तरह बढ़ते हैं, कि विश्व के सबसे बड़े Artificial Intelligence शिखर सम्मेलन का आजन किस देश में किया जाएगा, तो अब तो यह हो चुका है, क्योंकि मैं तो बैक डेट में दे रहा हूँ, तो सभी तरह अमिरात, और इसकी जो थीम है, वो याद रखेगा, AI Everything, AI मतलब Artificial Intelligence, Next, हाल ही में विश्व के सबसे शक्तिशाली Operation Rocket Falcon Heavy ने अपनी पहली वानिजीक उडान सफलता पूरवग भरी, इस रोकेट का निर्मान किस कंपनी द्वारा किया गया है, तो इसका सही जवाब है SpaceX, यह अमेरिका की एक निजी स्पेस कंपनी है, SpaceX, इन्होंने ही जो सबसे शक्तिशाली Operation Rocket Falcon Heavy, इसकी पहली कमर्शल उडान जो है, उसको सफलता पूरवग लौंच किया, मैं आपको यह बता दू, कि SpaceX जो यह निजी कंपनी है, इसकी स्थापना एलोन मास्क ने की थी 2002 में, और यह इसके अभी CEO है, इसका में नेम यह है, कि जो Space Travelling Coast है, अंतरिक्ष की परिवहन की लागत है, उसको कम करना और मंगल ग्रह पर मानोबस्ते की स्थापना करना, नेक्स्ट, युनेसको गुईलेरमो कानो प्रे स्वतमतरता पुरुसकार 2019 के लिए किसी चुना गया है, तो इसका सही जवाब है, वालोन तथा क्याव सो उ, ये राइटर्स के दो रिपोर्टर हैं, उनको ये पुरुसकार मिला है, इन्होंने किया क्या था, मैयामार के राखिन राज में मानवादिकार ओलंगन की रिपोर्टिंग की थी, और इसके बाद रोहिंगया मुसल्मानों पर मैयामार में हुई अ सहासी पत्रकारों को सम्मनित किया जाता है, और इसका नाम जो पड़ा है, वो कोलंबे पत्रकार थे, गूई लेर्मो, कानो, इसाजा, उनके नाम पर रखा गया है, इनके हत्या कर दी गई थी, उनिस्तो चार्सी में, उनके ओफिस के बहार, next, हाल में Forbes द्वारा जारी, सरस्रिस्ट बेंकों की सूची में किस भारते बेंक को पहला इस्थान प्राप्ता तो इसका सही जवाब है, HDFC, उसके बाद ICICICI रहा, DBS, KOTAC, IDFC, इस तरह की लिस्ट रही है पूरी, और यह याद रखिए कि जो हमारे दिसका सबसे बड़ा जो ब पार्क, एक्चली जब चुनाव होने थे उससे पहले इस तरह के पार्क का उधगाटन हरियाना के गुरू ग्राम में किया गया था, इसका उदेश यह था कि लोगों को इलेक्शन प्रोसेस के बारे में बताया जा सके, पने जानकारी दी जा सके, और इसका उदेश यह भी कि 2019 के चुनाव में मद्दान करने के लिए लोगों को प्रिरित किया जा सके, इसमें एक सेल्फी पॉइंट भी बनाया गया था, जिस पर लोग मद्दान करने के बाद अपनी उंगली पर अमिट शाही को दिखाते हुए स्वेम के चित्र ले सकते थे, नेक्स्ट, हाल ही में 2018 को मद्दान होना था, लेकिन महाँ पर DMK के एक उम्मीदवार थे, वेयर हाउस से उनके 11.5 करोड रूपे की नगदी पुराप्त हुई थी, तो निर्वाचाय नग ने इस धन्राशी से चुनावों के प्रभावित होने के आशंका जताई थी, और मद्दान को रद करने के इसे फारिष की थी, जिसे राष्टपती ने स्विकार कर लिया था, तो ऐसा पहली बार हुआ है कि जब किसी लोगसभा छेत्र में मद्दान को नगदी मिलने के कारण दद किया गया हो, इसलिए बहुत इंपोर्टेंट है, वेल लोर, तमिल नाडु में, मैं चुनावायों के बारे में बता दू, यह स्वायत है और सम्मेधानिक संस्ता है, सम्मेधानिक संस्ता का मतलब होता है कि इस संस्ता को बकायदा सम्मेधान में में मैंशन किया गया है, यह आर्टिकल 324 से लेकर 329 तक दी गई है, इसकी स्थापना 25 जन्री 1950 को की गई थी, पहले जो हमारे चीफ एलेक्शन कमिशनर थे, वो सुकुमार सेन थे और अभी जो हैं वो सुनील अरोडा है, इसका हेड़कटन नहीं दिल्ली में है, नेक्स्ट, हाल ही में किस भारतिय संगठन ने निर्भै नामक सब सोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परिक्षन किया, तो इसका सभी रवाब इसलिए ये काफी चर्चाओं में रहा था, फिर इसका पुनरुद्धार का काम भी महा की सरकार ने करवाया था, ICC ने किस संगठन के साथ मिलकर पूरुस क्रिक्षन करने का निर्न लिया है, तो ये UNICEF, UNICEF के बारे में आप जानते हैं कि ये महिलाओं और बच्चों के लि सिक्षा और खेल के लिए किया जाएगा, next, हाली में डाक्टर S.K. शिवक्मार का निदनवा वेक शेत्र से डुड़े हुए थे, तो वो विज्ञान यानि के साइंस है, चंदरियान मन मिशन में उन्होंने काफी काम किया था, और वो DRDO के जो थे केंदर के निर्देशक भी रही थे, तो यह आप याद रखिएगा, next, किस देश ने हाली में रावन वन नामक अपना प्रथम उपग्रे लॉंच किया है, तो आप आसानी से याद रख सकते हैं, कि यह स्रिलंका ने किया है, next, हाली में सुर्ख्यों में रहा दुरलब का अक्पतोता, किस देश में पा स्पेस्क्राफ्ट का डाटा उप्योग करके सनी ग्रह के टाइटन चंद्रमा पर तरल मिथेन मोजूद होने के संकेत मिले हैं, और यह मिथेन महा पर सु मेटर गहरे गड़ों में मोजूद है, next, विश्व विरासत दिवस 2019 की थीम क्या है, तो इसका सही जवाब है, ग्राम प्रिदर्श्य है, आपको मैं बता दू कि भारत में 36 विश्व विरासत इस्थल है, इनमें पस्चमी घाट है, सुंदरबन रास्टे उद्यान है, ताज महल है, एहमदबाद नगर है, नालंदा विश्व द्याल्य है, बिहार का महाबोधी मंदिर है, और मध्या प्रदेश लॉंच किया है, एक नीजी ब्लोक्चेन अधारित कोई ने, इसका प्यों केवल अंतरास्टे मुद्राकोश है, यहने कि आएमें 4 वर्ड बेंक के अंदर ही इसका इस्तमाल किया जाता है, नेक्स्ट, हाली में कि इस मिशन के द्वारा प्रत्वी की तरह के ग्रह है, HD 21749C क कि खोज की गई, तो इस का मिशन का नाम याद रखेगा, टैस मिशन, यहने कि ट्रांजिस्टिंग एक्स्प्लोनेट सर्वे सेटलाइट, यह नासा का मिशन था, नेक्स्ट, कल्पना की श्रिणी में किसे पुलिजग पुरुसकार 2019 प्रदान किया गया, तो इसका सही जवा जगत में आयोजित किया जाने वाला, पहला G20 सिखर सम्मेलन होगा, इससे जो पिछले वाला था, वो अर्जीनितिना की राजधानी, वियूनेस आयरस में किया गया था, G20 जो है, सरकार और केंदरे बैंकों का एक अंतराष्ट्य फूरम है, इसमें विश्व के सभी बड़ सुचकांग 2019 में भारत तो कौन सा इस्थान पराप्त हुआ है, तो इसका सही जवाब है, 140 वा, ये रिपोर्टर्स विदाउट बोर्डर्स ने ये सुचकांग जो है, रिलीज किया है, और 2018 में बता दू, भारत इस सुचकांग में 138 वे स्थान परता है, यानि कि भारत दो वे फिल्लेंड और स्वीडन, जादे भी नहीं तो आपके याद रखेंगे, भारत का जगह याद रखेगा, 140 वा है, पहले 138 पर था, दो स्थान फिसला है, और सबसे पहले पर नावेवाले को याद रखेगा, मैं आपको रिपोर्टर्स विदाउट बोर्डर्स के बारे म और 1985 में, रोबर्ट मेनाड, रेमी लोरी, इन लोगों ने मिलके इसकी स्थापना कीती, इसका हेड़़टर जो है, फ्रांस की राजदानी पेरिस में है, ये करता क्या है, पत्रकारों के सतंतरता पर होने वाले आक्रमनों की मोनिटिंग करता है, भारत की इस देश के साथ मि इतिहास में ऐसा पहले बार हुआ है, कि किसी भारतिया महिला को ये फैलोसिप मिली है, हाले में सुर्ख्यों में रहा, छेवई फेल, कुंदे, लिंग, मठ, किस देश में इस्थेत है, तो ये नेपाल में है, अभी चर्चाओं में इसलिए रहा कि भारत सरकार ने 18.9 मिलिय नेपाले रुपे के साहयता दी थी, इसके लिए, नेक्स्ट, हाली में सुर्ख्यों में रही, मुएलर रिपोर्ट किस देश से संबंदित है, तो ये अमेरिका से संबंदित है, मैं आपको बता दूं, कि जब से अमेरिका की राष्टपती पद के चुनाओं हुए है, तब स पस्ट नहीं है कि राष्टपती ट्रम पत्वा किसी अन्ने की मिली भगत इसमें थी, नेक्स्ट, किस बैंक ने NRI लोगों के लिए पेपरलेस खाता खोलने की स्विधा शुरू की है, तो इसका सही जवाब है, IDBI, इन्होंने हाले में NRI इंस्टा उनलाइन स्विधा और इसकी स्थापना 1989 में की गई थी, मुख्यालेस का फ्रांस की राजदानी पेरिस में है, इसके अध्यक्ष मारसल बिलिंग सी है, और इसकी स्थापन का शुराती उद्देश ही, धन सोधन का सामना करने के लिए निती निर्मान करना था, धन सोधन मतलब मनी लोंडरिंग मनी लोंडरिंग के बारे में मैं आपको बता दू, मनी लोंडरिंग का मतलब होता है, कालेस ऐसे को सफेद बनाना, ब्लैक मनी को वाइट बनाना, और ऐसा आप कोई कंपनी बना कर सकते हैं, किसी और माध्यम से कर सकते हैं, तो उसको रोकने के लिए FVATF बनाय गया था, संत इसी रूप से निर्मित है, मिसाइल विद्वन सक पोथ इंफाल है, यह मेकिन इंडिया का बहतरी नुधरान है, और इस पोथ को प्रोजेक्ट 15B के अंतरगत लौंच किया गया है, मैं आपको यह बता दू कि जो इंफाल है, वो मनी पूर की राजदानी है, और इस पोथ का कोमेडियन थे और बड़ी चर्चाओं में रहे थे चुनाओ जीतकर, एक्चली जो यह कोमेडी करते थे नाटक में, उसमें यह खुद को ऐसे दिखाते थे कि जब यह उक्रेइन की प्रिजडेंट बन जाएंगे, तो क्या करेंगे और बाद में यह खुदी राष्टपती बन गए, नाम याद रखेगा, किस सभी तरास्ट एजनसी ने 1904 की भोपाल गैस तरास्दी को 20 वी सदी की सबसे बड़ी उद्योगी की दुरगटनाओं की सूचे में शामिल किया है, इसका सही जवाब है, अन्तरास्ट यह सिरम संग्धन, उनने हाली में एक रिपोर्ट ज मारे गए थे, और इस रिपोर्ट में विश्व की सबसे बड़ी उद्योगी की दुरगटनाओं में, 1986 का चेर्णोबिल नाब के अर्जा प्लांट्री स्पोर्ट, जो अभी उक्रेन में है, पहले उससार में पढ़ता था, और 2011 की फुकु सीमा दुरगटना जो जापान में होई थी, और 2013 की राना प्लाजा दुरगटना जो बंगल देश में होई थी, उनको भी शामिल किया गया है, विश्व प्रत्वी दिवस कब मनाया जाता है, तो 22 अप्रेल को मनाया जाता है, इस वर्स की जो थी में हमारी प्रुजातियों को बचाओ, प्रोटेक्ट अवरी स करी थी, हाले में सुर्ख्यों में रहा होब प्रोब प्रोजेक्ट किस देश से संबन देता है, तो इसका सही जवाब है सिंफ तरब अमिरात, सिंफ तरब अमिरात का ये एक महत्व कंशी मिशन है, और इस मिशन के तहत अंत्रिक्षान मंगल ग्रह के लिए भीजा जाएगा हो प्रोब जुलाई 2020 में लॉंच के जाएगा, और यदि ये मिशन सफल लेता है, तो UAE मंगल ग्रह के लिए मिशन भेजने वाला पहला आराबूर मुसलिम देश बन जाएगा, नेक्स्ट, हाली में किस देश में विश्चु का सबसे उचा इंडूर वाटरफोल खोला गया लंदन स्कूल ओफ एकोनोमिक्स ने किस भारते अर्थ सास्त्री के सम्मान में अध्यन पीठ की स्थापना करने का निड़न लिया है, तो इसका सही जवाब है अमर्थ सेन, अमर्थ सेन के बारे में आपको यार दखना चाहिए कि उन्होंने वैल फेर एकोनोमिक्स कल्यान अ नोबिल पुरुषकार से सम्मानित किया गया था और 1999 में इन्हें भारत रतन भी मिला था, नेक्स्ट, हाली में कि शहर में एशन टी ऐलाइंस लॉंच किया गया, इसका सही जवाब है गुईजू, चीन के गुईजी में ये पांच चाय उत्पादक और गभुता देशों के इसमें कौन-कौन है तो भारत है, चीन है, स्रिलंका है, इंडोनेशिया है और जापा है, उद्देश यही है कि व्यापार सांस्कृतिक आदान प्रदान तकनिक को बढ़ावा दिया जा सके, नेक्स्ट, 29 वे अबुदावी अंतराष्टे कुस्तक मेले में किस देश को गैस इसका नाम जो रखा गया है, मोस की रिक्स रखा गया है, एना फ्लीज नामक मादम अच्छर के काटने से मलेरिया होता है, एक संक्रामक रोग होता है, नेक्स्ट, रास्टिया पंचायती राजदिवस का मनाया जाता है, तो इसका सही जवाब है, 24 अप्रेल, 1902 में एक को हुई थी, जवालाल नहरूस में परदानमंतरी हुआ करते थे, और जो 73 और 74 वा समिदान संचोदन हुआ था, तो इसमें दो भाग जोड़े गए थे, ग्राम पंचायत के लिए नाव, और नगर के लिए नो का, और एक आर्टिकल याद रखेगा, 243, इसमें अनुसूच में पंचायत के 29 विशों को शामिल किया गया है, कैंसर तैयारी सूच कांग 2019 में भारत को उनसा इस्थान प्राप्त हुआ है, तो 28 देशों की सूची में भारत को 19 विश्थान मिला है, पहले में ऑस्टेलिया है, नीदरलेंग और फिर जर्मनी है, 2019 में विश्व प्रतिरक् करवाने में महत्पुन भूमी का निभाई है, उनको इसमें सम्भानित किया जाता है, हर साल अप्रेल के अंदिम सप्ता को विश्व प्रतिरक्षन सप्ता के रूप में मनाया जाता है, नेक्स्ट, रविंदरनाथ टैगोर साहितिक पुरुसकार 2019 किसने जीता तो रानादास गुपता ने जीता, उनका उपनियास है, सोलो, उनके लिए मिला है, विश्व समाजी को प्लब्दी के लिए, रविंदरनाथ टैगोर साहितिक पुरुसकार योही सास कावा को परदान किया गया, और मैं बता दू कि इसकी स्थापना विश्व शानती को बढ़ावा देने, साहित कला और सिक्षा को प्रोत्साहित करने के लिए कि गई थी, नेक्स्ट, भारत ने मलेरीया के उनमूलन के लिए कौन सा अभियान लौंच किया तो इसका स़ही जवाब है, मेरा इंडिया की फुल फूर में है, मलेरिया एलिमिनेशन रिसर्च एलाइंस, इसका उद्दि पूरी तरीके से खत्म कर देना है हाली में किस देश के वैग्यानिकों ने रयूगु नामक शुद्र ग्रह पर क्रित्रिम क्रेटर का निर्मान किया तो इसका सही जवाब है जापान जापान के हयाबुसा 2 मिशन ने रयूगु शुद्र गिरे की सतय पर विस्फोटा गिराया था इसका उद्रस्ष सोर मंडल के निर्मान के बारे में जानकारे प्राफ्ट करना है और यह जो है जापानी अंतरिक्ष एजंसी द्वारा भिजा गया मिशन है इंडोनेशय ने रामान के थीम पर विशेश डार्क टिकट जारी किया इसके को डिजाइन किस ने किया बापक नियोमन नुवारता ने और मैं आपको यह भी बता दू कि भारत और इंडोनेशय के बीच राज ने एक संबंदों के सत्तर वर्स पूरे हो गए है इस वज़े स पूराने की योगेंद्र हाले में सुर्ख्यों में रहे अभीशे कवर्मा की स्खेल से संबंदी तो निसाने बाजी इन्होंने बीजिंग में अंतराष्ट निसाने बाजी संगों विस्वकप में स्वन्पतक जीता था दस मिटर एयर पिस्टल इवेंट में पॉलिटिक्स ओफ जुगार्द कोईलिशन हैंड़ उस तक के लिखा कोन है तो इसका सही जवाब है सबानक भी दरसल दोजाब इसके चुनाव से पहले उन्होंने किताब लिखी थे उन्होंने गठबंदन की सरकार की संभावना का विसलेशन किया था लेकिन अब तो यह कि कहते हैं भारत ने इसकी पहले फोरम में भी हिस्सा नहीं लिया और इस वाले में भी हिस्सा नहीं लिया नेक्स्ट आर्थिक पूंजी फ्रेमबर के लिए भारती रिजर बैंक ने किसके देश्टा में समितिक अगठन किया तो सई जवाब है विमल जलान 610 समिति बनाई अगरस्त सबके में आपको करन्ट अफेर्स प्रोवाइड करूंगा आप अपनी पृतिक रियां से हमें अवगत कराते रहिए तब तक के लिए धिन्या बनाऊंदा